आभार ग्रीटिंग्स, कैसे हैं आप लोग। सो बेसिकली मैं Sagittarius के लिए ये हिंदी में रीडिंग कर रही हूँ जून 2022। वैदिक वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी दोनों में डील करती हूँ, आप चेक कर लीजिएगा। इनफैक्ट मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में रीडिंग्स पोस्ट करने वाली हूँ विद थंबनेल्स जो बहुत क्लियरली बताएंगे कि इंग्लिश में है और ये हिंदी में है। Because मैं कू पर हूँ, इंस्टाग्राम पर हूँ, तो वहाँ से कुछ लोग हैं जो कू पर हैं, वो ये कहते हैं कि आप हिंदी में भी रीडिंग डालें। सो मैंने Sagittarius की रीडिंग अभी पुल की है, आप वो चेक कर सकते हैं कि ये कार्ड्स मैनिपुलेटेड नहीं है, ये एग्जैक्टली वही स्प्रेड है जो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, जो स्पिरिट गाइड्स के सेज और मेडिटेशन और जो मेरे अंडरस्टैंडिंग्स में आता है। तो बेसिकली ये जो रीडिंग है, यहाँ पर हमारे पास है King of Swords, we have the Ten of Wands, we have the Hermit energy, and we have the Nine of Cups, we have the Two of Cups and we have the Seven of Pentacles. ठीक है, सो सबसे पहले हम शुरू करते हैं हमारी किंग ऑफ स्वॉर्ड एनर्जी से। So King of Sword energy जो है वो बेसिकली बात करती है बिल्कुल स्पष्ट बात करने की। वो ये कहती है कि देखिए, मैं ये जानता हूँ कि मेरी एनर्जी की बात कर रही हूँ, जानता हूँ, जानती हूँ कि मेरी जो वर्थ है वो क्या है, मैं किस तरह से इसको चैनलाइज करना चाहता हूँ वो मैं जानता हूँ, चाहे वो मेरे वित्त को लेकर है, चाहे वो मेरे पर्सनल अंडरस्टैंडिंग्स को लेकर है। तो उसको वो क्लैरिटी है, उसको कंपटीशन में नहीं जाना है, उसको बेसिकली ये समझना है कि किस तरह से मुझे अपनी लाइफ बेहतर करनी है। Second, is a call that I need to take, one second, random. चलिए, तो बेसिकली ये जो हफ्ता है ये बेसिकली बहुत फलदायक रहेगा अगर आप अपनी मानसिक स्थिति को जगह पर रखेंगे। ये सप्ताह आपके लिए बहुत कुछ लाने वाला है, क्योंकि अब बहुत कुछ ऐसा है पास्ट में जो आप रिलीज़ करने वाले हैं, जो आपको सर्व ही नहीं कर रहा है, जो किसी किसी तरह से बेनिफिशियल है नहीं, क्योंकि आपको स्पिरिट जो है वो एडवाइस कर रही है कि देखिए टाइम आउट लेने से कुछ होता नहीं है, भलाई होता है। हर्मिट एनर्जी है यहाँ पर, ये बेसिकली रिफ्लेक्टिव एनर्जी है कि आप बैठकर सोचिए कि ऐसा क्या है जो सही नहीं है in our conduct, in our way, आप उसको बेसिकली ड्रॉप करिए, because वही आपको आगे लेकर जाने वाला है, राइट। सुधारने के लिए हमारे पास ना बहुत से हमें मौके दिए जाते हैं, लेकिन हम बेसिकली उनको यूज़ करते हैं या नहीं करते हैं, that is what needs to be seen, that is what needs to be addressed. तो आप ये देखिए कि आप किस तरह से अपने आप को आगे लेकर जा रहे हैं, किन लोगों के साथ आप काम कर रहे हैं। अगर ये किसी व्यक्तिगत लेवल पर आपकी किसी रिलेशनशिप को लेकर है तो आप किस तरह से उसमें समय दे रहे हैं, या चिंताओं से दूर रख रहे हैं एक दूसरे को, कोशिश कर रहे हैं एक दूसरे को समझने की, बेहतर करने की, ये सारी बातें वो रिफ्लेक्ट करता है। नाइन ऑफ कप्स से इमोशनल वेलनेस की बात है कि हाँ, जहाँ पर आप थोड़ा सा वो चैलेंज फील करते हैं कि यार ये कुछ सेटल नहीं हो रहा है, केओस ज़्यादा हो रहा है, हेल्थ थोड़ी ख़राब हो सकती है, चिंता बढ़ रही है, वहाँ आप बेसिकली अपने आप को ये रिमाइंड कराते हैं, अगर मैं प्रेम के भाव से अगर ऑपरेट करता हूँ या करती हूँ तो it's going to be perfect, because कुछ है जो बहुत अमेजिंग है आपके जीवन में या आने वाला है। अगर आप सिंगल हैं तो डेफिनेटली आने वाला है। Just keep Keep manifesting if you doing it. शायद आप कर चुके हैं या आप मिल चुके हैं उनसे, ये भी पॉसिबिलिटी। अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं या कपल हैं तो फोकस करिए कि आपको क्या चीज़ करना है, कैसे, क्योंकि जब हम कोई पौधा लगाते हैं या कुछ भी करते हैं तो उसका पूरा देख रेख करना हमारा फ़र्ज़ हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे हो सकता है जो फेमिनिन है वो थोड़ा सा लैक महसूस कर रही हैं और जो मैस्कुलिन है वो अब वो उस अंडरस्टैंडिंग में आ रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि हाँ मैं समझ रहा हूँ, और वो उस मानसिक स्थिति से ऑपरेट करें। तो बेसिकली ओवरऑल अगर हम ये देखें with the eight of wands, उसका क्लोजर है वो यही कहता है कि हाँ आपका जो दिन है या सप्ताह है या जिस तरह से भी टाइमलेसली आप इसको देखते हैं, ये बहुत ही अच्छा जाने वाला है, क्योंकि आप बेसिकली ओल्ड पैटर्न्स और ओल्ड वेज को टाटा बाय बाय करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और आप कह रहे हैं कि यार मैं एम्ब्रेस कर रहा हूँ मेरी अबंडेंस, मैं एम्ब्रेस कर रहा हूँ वो जो एक्चुअली मेरे लिए सही है, जो मुझे आगे बढ़ने में मेरे लिए सहायक है। आप बेसिकली रोमांस को लेकर चिंतित नहीं है, लेकिन हाँ आप ये चाहते हैं कि कुछ भी अगर चिंता का कारण है तो आप उसको हटा दें ताकि आपका जो रिश्ता है वो बरकरार रहे। Because आप बहुत अच्छी जगह से ऑपरेट कर रहे हैं, आप प्रेम देना चाह रहे हैं और प्रेम रिसीव करना चाह रहे हैं, सो उससे बड़ी बात तो कोई है नहीं। और जो हमारे स्पिरिट गाइड का मैसेज है वो भी यही है कि असर्टिव रहिए। अगर आप एक्सप्रेस नहीं करें, देखिए एक्सप्रेशन जो है it's like a language, मतलब एक तरीका है कम्युनिकेट करने का। ये अगर आप बताएंगे नहीं अपने पार्टनर को तो उसको कैसे पता चलेगा, या अगर आप कोई काम कर रहे हैं उसके अंदर आप वो पूरे दमखम से नहीं करेंगे तो वो कैसे वो ऊर्जा आप उसमें महसूस कर पाएंगे, राइट। सो चाहे वो वित्त को लेकर है, चाहे आपकी पर्सनल रिलेशनशिप को लेकर है, मेक श्योर कि आप वो दोनों चीज़ें बैलेंस करिए और दोनों चीज़ों का असर जो है जब आपको वो बैलेंस दिखेगा तो आप बेसिकली खुद एक बहुत अच्छी स्पेस में महसूस करेंगे। आपकी चाहे नौकरी है चाहे बिजनेस है, सब बेहतर जाएगा, कुछ ऐसा वरी वाला नहीं है। Depending of course the transits, मतलब सैटर्न रेट्रोग्रेड हो रहा है, काफ़ी ऐसे चेंजेस हो रहे हैं, वक्री हो रहे हैं, तो उसके ऊपर हम रीडिंग करेंगे। लेकिन हाँ, ये Sagittarius Dhanu Rashi आपके लिए जून का आने वाले जो डेज़ हैं वो कुछ ऐसे रहेंगे। बाकी पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझसे डेफिनेटली कनेक्ट कर सकते हैं, डिटेल्स मेरी गिवन होती हैं कूपर और यूट्यूब और इंस्टा पर, आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं एंड अकॉर्डिंगली हम इसको आगे लेके चल सकते हैं। सपोर्ट करिए, लाइक करिए, फॉलो करिए, शेयर करिए एंड आपको बहुत सारा प्रेम और आभार। Thank you.